हेलो एब्रीवन वेल्कम बैक टू माय चानल सो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहें सौफ्ट क्रीन आई मेकप लुक इस आई मेकप लुक को मैंने कैसे क्रिएट किया है इसको वीडियो में आगे देखेंगे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने मेरे चान आप कोई भी आईब्रो पैंसिल का यूज कर सकते मैंने यहां पर ब्राउंशेड लिया और डिफ्रेंस देख सकते हैं दोनों आइब्रोस में कितना जादा डिफ्रेंस है पैंसिल लगाने से उसके बाद में एक स्पूली के हल्प से अपने आईब्रोस को कॉम कर लोंगी य दूसरे आईलेट को भी सेम ऐसे ही कंसील और कॉम्पेट के साथ सेट कर लेंगे इस टप को करने से आपके आईशेडो जो हैं बहुत ही उभर के आते हैं उनका कलर देखता है यहां पर मैं ले रही हूं नीट्रल शेड और इसको मैं अपने आईलेट के उपर लगाऊंगी क्र आप उसमें से सबसे लाइट शेड चूज करके आप अपने क्रीज एरिया पर लगाएं जैसे मैं यहां पर यूज कर रही हूं बहुत ही लाइट शेड है और बहुत ही जंटली आपको इसमें यूज करना है या पर मैं आपको डबल की स्पीट से दिखा रही हूं उसके बा पैलेट मैंने इसमें से ब्लैक शेड लिया है और इससे हम एक लाइन ड्रॉब करेंगे जो हमारा क्रीज एरिया है और कॉर्णर से मैं लाइन ड्रॉब करूंगी जैसा कि आप देख रहे हो ऐसे ही आपको लाइन ड्रॉब करना है एक ब्रश की हल्प से और एक फलफी कि त्टे डंसוג अलिए इसके अंदर होना क्रीज बनाएंगे जरह चारा को फिर यहाँ पर मैंने क्छिय को मैं क्लीन के रहे हूं याँ यहाँ यहाँ पर हम लगाएं कीपी निया देदी कर एक और इसे हम अपना क्रीज बनाएंगे और इस क्रीज को में बहुत ही ध्यान से बनाना है नहीं तो यह फिर उपर नीचे भी हो सकता है जैसे आप देख रहे हैं मेरे यहां उपर थोड़ा सा ज्यादर लग गया है पर कोई बात नहीं इसको हम ठीक कर लेंगे आगे कि स्टेट करने से आपका जो आई लूक है वह बहुत ही अच्छा आता है बहुत ही सुन्दर दिखता है इससे इसमें जो भी आप शैडू लगाते हैं वो उसका जो ओरिजनल कलर है वही दिखता है का कि वे देलर को अच्छे से अप्लाइ करने के बाद हम इसको कॉम्पेक्ट के साथ कसी सेट कर लेंगे प्रेस कर लेंगे स्कू और फिर में दुबारा से स्विच स्वालेश बिर्ड़ी का ही प्लेस कर लोंगे अगर से आईशाड़ों को प्लेस करने के बाद मैं एक ब्रश लोंगी और अपने आईशाड़ों को जो है सारे आईलेट के उपर ब्लेंड कर लोंगी और अब यहां पर मैं सेम पैलेट से ब्लैक आईशाड़ों लेकि ग्रीन शेट के साथ आईलेट के पर मिक्स कर लोंगी ताकि वह हार्ष ना दिखे या फिर ऐसा ना लगे कि वह अलग अलग है इन दोनों शेड़ों को आपको बहुत ही अच्छे से ब्लैंड करना है ताकि एसा ना दिखे कि आपने अलग से कुछ प्लेस किया हुआ है यह दोनों बिल्कुल मर्ज हो जाना चाहिए पिर यहां पर मैं लगा लूँगी आई-लाइनर यहां पर मैंने कॉलोसॉल का लाइनर लिया है अपके पर जो है आप लगा सकते हैं लाइनर कंप्लीट करने के बाद मैं स्विस ब्यूटी का पैलेट से ग्रीन और पिंक शेट लेके मैं नीचे वाटर लाइन के नीचे इसको अपलाई कर लोगी और उसके बाद मैं वाइट काजल यहां पर लगा रही हूँ वाइट काजल का लुप भी बहुत अच्छा लग आई लुक जो है वो कंप्लीट हो गया है आप जरूर बताएगा आपको कैसा लगा यह लुक और यहां पर मैंने फॉल्स आइलेश भी लगा लिये हैं तो आई होप कि आज का वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दें कॉमेंट कर दें शेयर कर दें पने फ्रेंड्स के साथ और हाँ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थैंक यू सो मज़ वाचिंग दे वीडियो